नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आज की हमारी इस वीडियो में। आज आप जानेंगे APPLE के CEO Steve jobs के बारे में। स्टीव जॉब्स, APPLE के फाउंडर स्टीव जॉब्स का जीवन हर किसी के लिए प्रेरणादायक है। उन्होंने जिस तरह अपने जीवन में तमाम संघर्षों को झेलकर अपनी ज़िंदगी में सफलता के नए आयामों को छुआ है, वो वाकई तारीफ काबिल है। जॉब्स की ज़िंदगी में एक वक्त ऐसा भी था जब उन्हें एक मंदिर में मिलने वाले खाने से अपनी भूख मिटानी पड़ती थी और दोस्त के घर ज़मीन पर सोना पड़ता था। यही नहीं, वो अपने जीवन में उस दौर से भी गुजरे जब उन्हें अपनी ही कंपनी APPLE से निकाल दिया गया था। लेकिन इन सब के बावजूद भी उन्होंने कभी हार नहीं मानी और आगे बढ़ते रहे। आइए जानते हैं स्टीव जॉब्स के प्रेरणादायक जीवन के बारे में। स्टीव जॉब्स का जन्म, परिवार और शुरुआती जीवन। स्टीव जॉब्स का जन्म और परवरिश भी बाकी लोगों से एकदम अलग है। दरअसल उनका जन्म 24 फरवरी 1955 में कैलिफोर्निया के सैन फ्रांसिस्को में सीरिया के मुस्लिम अब्दुल फत जंदाली के घर में हुआ था। उन्होंने जॉयत्री सिम्पसन की कोख से जन्म लिया था। हालांकि उस दौरान उनके माता ने शादी नहीं की थी, इसलिए उन्होंने स्टीव को गोद में देने का फैसला किया। इसके बाद उन्होंने पॉल और क्लारा नाम के एक कपल को जॉब्स को पढ़ने के लिए कॉलेज भेजने के आश्वासन के बाद गोद में दे दिया था। आपको बता दें कि पॉल, जिन्होंने जॉब्स को गोद लिया था, वो एक मैकेनिक थे, जबकि उनकी मां क्लारा अकाउंटेंट थी, जिन्होंने बाद में एक गैरेज खोल दिया था। वहीं जॉब्स की दिलचस्पी भी शुरू से ही इलेक्ट्रॉनिक्स में थी, इसीलिए वो गैरेज में रखे इलेक्ट्रॉनिक के सामान से छेड़छाड़ करते और हमेशा कुछ नया जानने की कोशिश में लगे रहते। इस तरह बचपन में ही जॉब्स ने अपने पिता की मदद से इलेक्ट्रॉनिक्स का काफ़ी काम सीख लिया था। वहीं जॉब्स बचपन से ही विलक्षण प्रतिभा वाले एक कुशाग्र बुद्धि के छात्र थे। हालांकि उन्हें स्कूल जाने से अच्छा घर पर बैठकर किताबें पढ़ना लगता था। स्टीव जॉब्स की शिक्षा एवं शुरुआती करियर। स्टीव जॉब्स के माता पिता ने किसी तरह उनकी हाई स्कूल तक तो पढ़ाई का खर्चा उठा लिया, लेकिन इसके बाद जब स्टीव जॉब्स का एडमिशन ओरेगन के रीड कॉलेज में हुआ तो ये इतना महंगा था कि स्टीव के माता पिता की पूरी जमा पूंजी इस कॉलेज की फीस में ही खर्च होने लगी। इसीलिए पहले सेमेस्टर के बाद ही पैसों की कमी की वजह से स्टीव जॉब्स ने अपना कॉलेज छोड़ने का फैसला लिया। हालांकि कॉलेज छोड़ने के बाद भी वो कैलीग्राफी की क्लास ज़रूर अटेंड करते थे।
कैलीग्राफी अक्षरों को क्रिएटिव एवं अच्छे तरीके से लिखने की कला होती है। इस दौरान स्टीव जॉब्स की दोस्ती वॉजिनायक से हुई, जिसे भी इनकी तरह ही इलेक्ट्रॉनिक्स और Computer में दिलचस्पी थी। स्टीव जॉब्स को अपने जीवन के शुरुआती दिनों में आर्थिक तंगी की वजह से काफी बुरे दौर से गुजरना पड़ा था। स्टीव जॉब्स के पास इतने भी पैसे नहीं थे कि वो अपने पेट की भूख मिटा सके। कोक की बोतल बेचकर किसी तरह अपना गुजारा करते थे और हर संडे कृष्णा मंदिर इसीलिए जाते थे क्योंकि वहां फ्री में भरपेट खाना मिलता था। यही नहीं, स्टीव जॉब्स ने कई रातें अपने दोस्त के कमरे में फर्श पर सोकर गुजारी थी। हालांकि स्टीव जॉब्स के अंदर दृढ़ इच्छा शक्ति और प्रतिभा की कोई कमी नहीं थी। इसी के चलते उन्हें 1972 में एक वीडियो गेम बनाने वाली डेवलिंग कंपनी में काम करने का मौका मिल गया। लेकिन स्टीव जॉब्स इस जॉब से संतुष्ट नहीं थे और फिर उन्होंने ये नौकरी छोड़ने का फैसला लिया। वहीं इस नौकरी से जो भी पैसे बचाए उससे वो भारत घूमने के लिए आ गए। दरअसल स्टीव को भारतीय संस्कृति काफ़ी प्रभावित करती रही है और वो यहाँ आकर आध्यात्मिक ज्ञान प्राप्त करना चाहते थे। इसीलिए उन्होंने साल 1974 में करीब 7 से 8 महीने भारत के उत्तर प्रदेश, हिमाचल प्रदेश और दिल्ली में व्यतीत किए और यहाँ बौद्ध धर्म की शिक्षा ली। इसके बाद वो अमेरिका वापस लौट गए। हालांकि अब वो पहले वाले जॉब्स नहीं रहे, वो पूरी तरह बदल चुके थे और उनका मन भी पूरी तरह एकाग्रत हो चुका था। इसके बाद जाकर उन्होंने फिर से जॉब ज्वाइन कर ली। APPLE कंपनी की स्थापना। स्टीव जॉब भारत में काफ़ी समय गुजारने के बाद जब अमेरिका पहुंचे तब उन्होंने पाया कि उनके बेस्ट फ्रेंड वोजिनायक ने एक छोटा सा Computer बना रखा है। वोजिनायक ने ये Computer केवल हॉबी के तौर पर बनाया था, लेकिन स्टीव जॉब्स Computer के अंदर एक पोटेंशियल मार्केट दिखाई पड़ी। उन्होंने वोजिनायक से कहा कि क्यों ना हम इस Computer को मार्केट में उतारें। वोजिनायक ने कहा कि मेरा तो सिर्फ Computer में इंटरेस्ट है, इसलिए मैंने इसे बना दिया, कौन हमारे Computer को खरीदेगा। अंततः स्टीव जॉब ने उन्हें कन्विंस कर लिया। फिर 20 साल के स्टीव जॉब्स और वोजिनायक ने मिलकर 1975 में अपने पिता के गैरेज में कंपनी की स्थापना की। इस कंपनी का नाम APPLE रखा गया। उन्होंने अपना पहला प्रोटोटाइप APPLE 1 बनाया, फिर इसे मार्केट में लॉन्च किया। 1975 दुनिया का पहला पर्सनल Computer मार्केट में लॉन्च किया गया, जिसका नाम MIDS 8800 था। ये एक पर्सनल Computer तो था ही, लेकिन इतना भी यूजर फ्रेंडली नहीं था जिसे हर कोई यूज कर सके। ठीक इसके एक साल बाद 1976 में फाइनली APPLE ने अपना पहला Computer मार्केट में लॉन्च किया, जिसका नाम APPLE 1 था।
APPLE 1 के मार्केट में आने के बाद इसकी इतनी ज़्यादा बिक्री नहीं हुई क्योंकि ज़्यादातर लोगों को पता ही नहीं था कि पर्सनल Computer होता क्या है, उन्हें ऑपरेट कैसे किया जाता है। बस जिन लोगों का Computer में इंटरेस्ट था उन्होंने ही इसे परचेज किया। लेकिन APPLE 1 की बिक्री के बाद APPLE ने इतने पैसे जुटा लिए थे कि वो एक नए Computer पर काम कर सकें। 1977 में उन्होंने अपना दूसरा Computer मार्केट में लॉन्च किया जिसका नाम APPLE 2 था। APPLE 2 के आने के बाद पर्सनल Computer के एरा पूरी बदल गई। APPLE 2 दुनिया का पहला ऐसा Computer था जिसके अंदर ग्राफिक्स और कीबोर्ड का इस्तेमाल हुआ था। इसके लॉन्च होने के बाद पूरी पर्सनल Computer की मार्केट ही हिल कर रह गई। अपने पहले साल में इसने अपनी 30 लाख यूनिट्स बेची, फिर 2 साल के अंदर 20 करोड़ से ज़्यादा यूनिट्स बेच डाली। अपने लॉन्च होने के 3 साल के अंदर ही APPLE जीरो से हीरो बन चुका था। पर्सनल Computer के मार्केट में उनकी कोई टक्कर नहीं थी, लेकिन तभी मुसीबतें आना चालू हो गई। जैसे जैसे मार्केट में कंपटीशन बढ़ने लगा, APPLE के प्रोडक्ट्स को लोग कम खरीदने लगे। स्टीव जॉब का तीसरा Computer APPLE 3 और Computer लीजा मार्केट में पूरी तरह फेल हो गया। उनका 50% मार्केट शेयर IBM के पास चला गया। स्टीव जॉब्स को लगा कि ये सही टाइम है एक बम फोड़ने का। तभी उन्होंने 1984 में अपना पांचवा Computer लॉन्च किया जिसका नाम मैकिनटोश रखा गया। मैकिनटोश एक गेम चेंजर साबित हुआ। ये दुनिया का पहला Computer था जिसके अंदर ग्राफिकल यूजर और इंटरफेस और माउस का इस्तेमाल हुआ था, जो कि इसे यूज करने में बहुत ही ईजी बना देता है। स्टीव जॉब का कहना था कि मैकिनटोश एक होम Computer है, लेकिन इसका प्राइस $2495 होने की वजह से इसे बहुत ही महंगा बनाता है। कंज्यूमर मार्केट में ये पूरी तरह फेल हो गया।